जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है दोस्तों आप सब बहुत अच्छे से होंगे। आइए इस वीडियो में हम बात करते हैं मापन, आकलन और मूल्यांकन, इन तीनों के बारे में जानेंगे, इनकी अर्थ, परिभाषा, प्रकृति जानेंगे और साथ ही साथ देखेंगे कि इन तीनों में अंतर क्या होता है। इससे संबंधित जो भी प्रश्न आज तक आपसे पूछे गए हैं सबको आज हम कवर अप करने वाले हैं। और साथ ही साथ हम ये भी देखेंगे मूल्यांकन के प्रकार में, जैसे सतत मूल्यांकन, व्यापक मूल्यांकन क्या होता है। आकलन की बात करें तो संरचनात्मक आकलन, योगात्मक आकलन क्या होता है। तो इन तीनों टॉपिक से जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं अभी तक या फिर जो आपके एग्जाम्स में पूछे जाने की संभावनाएं हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है, आइए हम उन सबको देखते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और सब
तो दोस्तों शुरू करते हैं मापन से। मापन के शब्दों को समझने से पहले आइए एक बार अपने अर्थों में समझ जाते हैं मापन क्या होता है। जैसे मान लीजिए एक बच्चा है जो कि एग्ज़ाम देने बैठा है और एग्ज़ाम्स दे दिया उसने। एग्ज़ाम्स के बाद आपने उसको नंबर दिया सिक्सटी नंबर, उस बच्चे को साठ अंक प्राप्त हुए। तो आपने क्या किया, उसकी पढ़ाई कैसे हुई, कितनी हुई, आपने एक अंक के रूप में व्यक्त कर दिया। वास्तव में जब हम किसी चीज़ को अंकों के रूप में व्यक्त करते हैं तो वो मापन कहलाता है। आइए देखिए, मापन से साधारणतः यह अभिप्राय लिया जाता है कि पद्धतों का मात्रात्मक में रूप में परिवर्तित करने वाली प्रक्रिया। ठीक है, तो जब हम मात्रात्मक रूप में परिवर्तित करते हैं वो मापन कहलाती है। अब आइए, रॉ, रॉस स्ट्रेज ने कहा था कि मापन निश्चित स्वीकृति नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है। ठीक है दोस्तों, गिलफोर्ड ने कहा था कि मापन का अर्थ पद्धतों का अंकों के रूप में विवरण देना, जिसका अर्थ है कि गणितीय चिंतन और अंकों से कार्य करने पर प्राप्त होने वाले लाभों का अधिकतम फायदा उठाना। ठीक है, चलिए एस एस स्टीवंस ने कहा था मापन किन्हीं निश्चित नियमों के अनुसार वस्तुओं को अंक प्रदान करने की प्रक्रिया है। ठीक है दोस्तों, तो मापन का मतलब क्या होता है कि हमने बच्चे को केवल अंक के रूप में बता दिया कि आपने साठ नंबर पाया है, तो ये हो गई तो बात मापन की। अब हम अगर बात करें आकलन के बारे में, तो आकलन क्या होता है, मापन के प्राप्त अंकों का अर्थ निकालना। मान लीजिए कोई बच्चा साठ नंबर पाया, तो साठ नंबर पाने के बाद साठ नंबर का क्या अर्थ हुआ, साठ नंबर का अर्थ हुआ कि बच्चा पढ़ने में औसत से बेहतर है। ठीक है, साठ नंबर का मतलब बच्चे ने थोड़ी सी मेहनत करी है या बच्चा अच्छे से पढ़ा है। एग्जाम्पल के तौर पे बच्चे का मान लीजिए मार्क्स चालीस आया, तो चालीस का मतलब होता हुआ बच्चा औसत से कम है, पढ़ पढ़ने में ध्यान नहीं दे रहा है। तो इसके बारे में इस जब हम मापन के अंकों का अर्थ निकालते हैं तो अर्थ निकालने की क्रिया को क्या कहते हैं, आकलन कहते हैं। अब आकलन क्या है दोस्तों, आकलन आकलन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा हम यह ज्ञात होता है कि कोई बच्चा अधिगम को किस स्तर से सीखा है या किस स्तर तक अधिगम को ग्रहण करने में समर्थ रहा है। आकलन के द्वारा हम अधिगम की उपलब्धियों का पता लगाया जाता है। ठीक है, अब आइए, आकलन बालक के अधिगम का मूल्यांकन करती है। अधिगम में हुई कठिनाइयों का आकलन के द्वारा पता लगाया जाता है। आकलन की प्रक्रिया शिक्षक के लिए भी लागू होता है कि इस प्रक्रिया के द्वारा हम यह पता चलता है कि शिक्षक बच्चे को किस स्तर तक अधिगम कराने में सफल है, बच्चे को किस स्तर तक ज्ञान देने में सफल हुआ। ठीक है, अब साठ नंबर बच्चा साठ नंबर पा लिया, ठीक है, या फिर मान लीजिए बच्चा तीस नंबर पा लिया, तो हम इस अंक के आधार पर अर्थ निकालेंगे कि बच्चा कहाँ तक पढ़ा, उसकी कमी क्या है, उसकी कमी को दूर कैसे करेंगे, शिक्षक ने कैसे पढ़ाया, क्या पढ़ाने की विधि सही थी कि नहीं। तो जब हम मापन के प्राप्त अंकों का हम अर्थ निकालते हैं और उसके बारे में हम चिंतन करते हैं तो वो क्या हो जाता है दोस्तों, आकलन हो जाता है। अब आइए आकलन की परिभाषा देते हुए हुबा और फ्रिड ने कहा था कि आकलन सूचना संग्रहण तथा उस पर विचार विमर्श करने की प्रक्रिया है। ठीक है, सूचना आपने मापन के द्वारा अपने अंक प्राप्त कर लिया, संग्रहण उसको इकट्ठा किया, उस पर विचार विमर्श किया, जिन्हें हम विभिन्न माध्यमों से प्राप्त करते हैं, करके जान सकते हैं कि विद्यार्थी क्या जानता है, समझता है, अपने शैक्षिक अनुभवों से प्राप्त ज्ञान को परिणाम के रूप में व्यक्त कर सकता है, जिसके द्वारा छात्र के अधिगम में वृद्धि होती है। तो आकलन की परिभाषा उन्होंने दिया था। अब आकलन के उद्देश्य क्या होंगे, हम आकलन करते क्यों हैं? तो आकलन के द्वारा बालकों की प्रगति का स्तर का पता चलता है, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। छात्रों के विकास को निरंतर गति देने का उद्देश्य होता है आकलन का। अब बालकों में योग्यता, कुशलता, क्षमता तथा गुण इत्यादि का पता लगता है कि बच्चा कुशल है, कितना पढ़ा लिखा है, योग्य है कि नहीं है, इस पर कितनी मेहनत करती है, इसका पता कैसे लगता है, आकलन से लगता है। चलिए, शिक्षकों की कुशलता एवं सफलता का भी पता लगता है कि टीचर ने कैसे पढ़ाया। आकलन के द्वारा अध्ययन एवं अध्यापन दोनों को प्रभावशाली बनाया जा सकता है। चलिए अब आइए बात करते हैं आकलन के प्रतिमान के बारे में। ठीक है, मॉडल ऑफ आकलन असेसमेंट। आकलन तीन, आकलन के प्रतिमान तीन तरह के दिए गए हैं। पहला क्या है, अधिगम के लिए आकलन, अधिगम का आकलन, अधिगम के रूप में आकलन। ये समझना बहुत ज़रूरी है। अधिगम के लिए आकलन मतलब सीखने के लिए आकलन। आप किसी चीज़ का असेसमेंट आकलन इसलिए करते हैं कि बच्चा और सीखे। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपने एक टेस्ट लिया जिसमें पैंतीस नंबर आया, और आपने इसलिए इसका टेस्ट लिया, क्लास में टेस्ट लिया, ये जानने के लिए कि बच्चे के अंदर कमी क्या है और बच्चे को और हम सिखाएंगे और हम बताएंगे। ठीक है, तो ये हो गई बात अधिगम के लिए आकलन की। अब हम बात करते हैं अधिगम का आकलन। अधिगम का आकलन का मतलब होता है कि आपने पूरे साल या पूरे महीने या फिर अभी तक आपने क्या पढ़ाया, इन सभी का आकलन करना है। अधिगम का आकलन कि आपने टोटल कितना बच्चे को सिखाया और बच्चा कितना सीखा। तो जब टोटल अधिगम का आकलन करेंगे तो वो होता है अधिगम का आकलन। अब आइए अधिगम के रूप के रूप में आकलन। अधिगम के रूप में आकलन अक्सर वह विद्यार्थी या वह शिक्षक स्वयं के बारे में करता है। ठीक है, अपने रूप में कि हमने कितना सीखा, हमने अधिगम के रूप में क्या सीखा, तो उस चीज़ का जब हम स्वयं आकलन करते हैं तो वो होता है अधिगम के रूप में आकलन। ठीक है दोस्तों, तो इसकी हेडिंग डाल के आप प्लीज़ इसकी थोड़ी सी व्याख्या कर दीजिएगा। कई बार आपसे एक नंबर या दो नंबर में ये पूछ देता है कि अधिगम के लिए आकलन से आप क्या समझते हैं, तो बताइए कि अधिगम के लिए आकलन एक आकलन का प्रतिमान है जिसमें हम आकलन इस उद्देश्य से करते हैं कि हम और अधिगम कर सकें, हम और सीख सकें। चलिए ठीक है, आ, बहुत अच्छा। अब आइए हम देखते हैं थोड़ा सा अधिगम के प्रकार, आकलन के प्रकार। नहीं, इसको अभी नहीं देखेंगे, पहले हम इसके अंतर को समझेंगे। तो हमने मापन समझा, आकलन समझा, अब हम चलते हैं मूल्यांकन की तरफ। मूल्यांकन तीनों समझ जाएंगे, फिर उसके अंतर को देखेंगे, फिर हम उसके प्रकार पे चलेंगे। तो अब आइए, मापन में आपने क्या किया, मापन में आपने अंक प्रदान किए, आकलन में क्या किया, उन अंकों का अर्थ निकाला। ठीक है, अब मूल्यांकन में क्या करेंगे, मूल्यांकन शिक्षण प्रक्रिया का वह अंग है जिसके द्वारा यह जांच की जाती है कि एक निश्चित समय में शिक्षा के उद्देश्य की पूर्ति कहाँ तक प्रगति हुई, विद्यार्थी के अनुभव तथा योग्यता में कितनी वृद्धि हुई, उनके व्यवहार में कितना परिवर्तन हुआ तथा शिक्षक ने इस दिशा में कहाँ तक सहयोग किया। अब आप उसका संपूर्ण एनालिसिस करेंगे। एग्जाम्पल के तौर पे एक बच्चा साठ नंबर पाया, उसका क्लास में क्या स्थान है, क्या रैंक है और वो कितना बेहतर कर सकता है, कहाँ उसकी कमी रह गई, और जो बच्चा सीखा उसके व्यवहार में कितना परिवर्तन हुआ, सामाजिक तौर पे उसकी कितनी वृद्धि हुई, उसका नैतिक कितना विकास हुआ, उसका दिमाग का कितना विकास हुआ। जब कम पूर्ण, जब संपूर्ण आप कंप्लीट एनालिसिस करेंगे तो इन चीज़ को क्या कहते हैं दोस्तों, मूल्यांकन करेंगे। समझ में आ गई बात। मापन है, सबसे पहले मापन है, आपने मापन में अंक निर्धारित किए, फिर उसके बाद आकलन है, आकलन में आपने उसके अर्थ, अर्थ दे दिए, उसके बाद मूल्यांकन, उन अर्थों का संपूर्ण विश्लेषण करेंगे। ठीक है, अब आइए, मूल्यांकन का शाब्दिक अर्थ है कि मूल्य का अंकन। मूल्यांकन में मापन के परिणामों की व्याख्या की जाती है और व्याख्या कुछ सामाजिक, सांस्कृतिक अथवा वैज्ञानिक माप मापदंडों के आधार पर की जाती है। ठीक है, चलिए बहुत से। अब मूल्यांकन की परिभाषा देख लेते हैं। मूल्यांकन का अर्थ किसी वस्तु या प्रक्रिया का मूल्य निश्चित करना है। मतलब साठ नंबर पाया तो साठ नंबर पाने के बाद इस बच्चे का मूल्य क्या है, यह कितना प्रभावशाली है, ये कितना पढ़ने में तेज़ है, कितना प्रतिभाशाली है। इस प्रकार शैक्षिक मूल्यांकन से तात्पर्य है कि शिक्षण प्रक्रिया तथा सीखने की क्रियाओं से उत्पन्न अनुभवों की उपयोगिता के बारे में निर्णय देना। ये बात किसने कहा था? ये बात कहा था टारगेंसर एंड एडमसन, सॉरी एडम्स ने कहा था। ठीक है, एक और हम देख लेते हैं, रेमर्स और गेज ने क्या कहा था मूल्यांकन के बारे में। उन्होंने कहा था कि मूल्यांकन में व्यक्ति या समाज दोनों की दृष्टि से तो अच्छा है अथवा वांछनीय है, उसको मानकर चला जाता है। ठीक है, चलिए एक और हम देख लेते हैं, वो है क्विलिन व हाना ने क्या कहा था। छात्रों के व्यवहार में विद्यालय द्वारा लाए गए परिवर्तन के विषय में प्रमाणों के संकलन संकल संकलन और उसकी व्याख्या करने की प्रक्रिया की मूल्यांकन है। ठीक है दोस्तों, मापन में आपने अंक दिया और आकलन में आपने अर्थ निकाला और मूल्यांकन में उसकी क्या करी, व्याख्या करी, तो ये हो गया मूल्यांकन। ठीक है, चलिए बहुत सही। अब बात कर लेते हैं मूल्यांकन के घटक कौन कौन से हैं। तो मूल्यांकन के घटक, पहले तो आप मापन करेंगे, फिर मापन के द्वारा प्राप्त परिणामों का विश्लेषण करेंगे। तो आप इसको ऐसे हेडिंग डाल के लिख लीजिए। ओके, बहुत सही। चलिए, मूल्यांकन की शिक्षा में क्या आवश्यकता है दोस्तों? ठीक है, मूल्यांकन की शिक्षा में क्या आवश्यकता है, क्यों करते हैं? तो एक सीखने की प्रेरणा मिलती है बच्चे का। जब मूल्यांकन करेंगे तो बच्चे को लगेगा कि वाह, मैं और बेहतर कर सकता हूँ, मैंने इतना यहाँ तक किया, अगले साल इतना कर सकता हूँ, तो एक सीखने की प्रेरणा मिलती है। पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया जा सकता है। मान लीजिए कि कोई पाठ्यक्रम से बच्चे के ऊपर ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ रहा है तो आप पाठ्यक्रम का प्रकार, शिक्षण में उन्नति, निर्देशन एवं परामर्श आप बच्चे को समझा सकते हैं, बच्चे को सिखा सकते हैं, परीक्षा प्रणाली में सुधार कर सकते हैं और विद्यालयों में सुधार कर सकते हैं। तो दोस्तों इसका मतलब होता है मूल्यांकन के बारे में। ठीक है, ये मूल्यांकन की आवश्यकता हो गई शिक्षा में। चलिए अब हम बात कर लेते हैं कि शिक्षा में मूल्यांकन के उद्देश्य एवं कार्य क्यों करते हैं। देखिए, पूर्व कथन, जब आप बच्चे को एक पूर्व कथन, जब आप पढ़ाने जा रहे हैं उससे पहले आप एक पूर्व कथन, पूर्व कथन का आशय है कि व्यक्ति की वर्तमान की क्षमताओं और योग्यताओं को देखकर उसके भविष्य के बारे में घोषणा करना। ठीक है, आप मूल्यांकन करके बच्चे को बता सकते हैं कि फ्यूचर में और कितना बेहतर कर सकता है और कहाँ हमें और ध्यान देने की जरूरत है। तुलना करना, प्रत्येक अध्यापक का यह जानना आवश्यक हो जाता है कि एक साथ दूसरे छात्र की अपेक्षा किस प्रकार की प्रगति कर रहा है। ठीक, ऐसा नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं कि जो तेज बच्चे हैं वही पढ़ रहे हैं, जो कमज़ोर बच्चे हैं वो बस खामोश रह रहे हैं। तो आप मूल्यांकन के द्वारा सब ये क्या करेंगे, पता लगाएंगे। अन्वेषण एवं शोध कार्य, कोई भी शिक्षा में संबंधित अनुसंधान या शोध बिना मापन एवं मूल्यांकन के पूरा नहीं हो सकता। मापन एवं मूल्यांकन के द्वारा हमें आंकड़े प्राप्त होते हैं, उसके आधार पर हम किसी निष्कर्ष पर निकलते हैं। तो ये इसके उद्देश्य हैं। संशोधन, ठीक है, कोई कमी बेसी रह गई है तो आप संशोधन करेंगे। मापन एवं मूल्यांकन के द्वारा ही शिक्षक अपनी वीडियो में, सॉरी वीडियो में नहीं, सोच, शिक्षक अपने वीडियो नहीं, यहाँ पे विधि मतलब विधि मतलब मेथड, विधि में संशोधन करते हैं और उन्हें पता चलता है कि कौन सी विधि द्वारा ज़्यादा उपयोगी है और किस के द्वारा पढ़ाने से ज़्यादा लाभ, छात्र लाभान्वित होंगे। तो समझ में आ गया दोस्तों, बहुत सही। चलिए मूल्यांकन के हम स्टेज देख लेते हैं, मतलब सोपान कैसे कैसे मूल्यांकन होता है। तो तीन तीन स्टेज में होता है। सबसे पहले तो आप शैक्षिक उद्देश्य का निर्धारण करेंगे और परिभाषा, आप किसी चीज़ का क्यों मूल्यांकन कर रहे हैं, तो आप एक उद्देश्य निर्धारित करेंगे कि हम इसके लिए मूल्यांकन करें। हम मूल्यांकन कर रहे हैं ये जानने के लिए कि कक्षा में कौन से बच्चे कमज़ोर हैं जिस पर हमें ज़्यादा ध्यान दें, तो हमने एक उद्देश्य निर्धारित कर लिया। अधिगम अनुभव की योजना बनाना, ठीक है, उसके बाद व्यवहार परिवर्तन के आधार पर उसका मूल्यांकन करना। फिर आप योजना बनाएंगे कि आप उस जो आपने उद्देश्य निर्धारित किया उसका मूल्यांकन आपको किस प्रकार से करना है। हो सकता है आप खेल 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 में कर सकते हैं, परीक्षा ले सकते हैं, मौखिक टेस्ट ले सकते हैं, वाइवा ले सकते हैं, या फिर आप थोड़ा सा ऑब्जर्व करके देख सकते हैं। तो मतलब पहला आपका स्टेज होगा कि आप उद्देश्य निर्धारित करेंगे, दूसरा होगा कि आप उसकी योजना बनाएंगे और व्यवहार परिवर्तन के आधार पर क्या करेंगे, उसका मूल्यांकन करेंगे। ठीक है, तो ये हो गया मूल्यांकन की अर्थ, परिभाषा, उद्देश्य, महत्व, विशेषताएं, जो कि हर साल पूछा जाता है। तो दोस्तों सच बताइए बिल्कुल सही कि आपको मूल्यांकन समझ में आया कि नहीं आया, आपको आकलन समझ में आया कि नहीं आया, और आपको मापन समझ में आया कि नहीं आया। अगर दोस्तों समझ आ गया हो तो बहुत सही, बहुत अच्छा। ठीक है दोस्तों, अगर ये तीनों समझ में आ गया होगा तो फिर आपको आकलन, मापन और मूल्यांकन समझने में बिल्कुल भी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि आपके लिए हम बड़े आसान शब्दों में आपके लिए इन तीनों का अंतर लाए हैं। ठीक है, तो सबसे पहले तो थैंक यू सो मच जिन्होंने मेरे लिए ये पीडीएफ बनाया है और ये अपनी हैंडराइटिंग में लिखा है। ये मेरी हैंडराइटिंग नहीं, एक मेरे दोस्त की हैंडराइटिंग है। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मुझे ये भेजा। चलिए अब हम शुरू करते हैं यहाँ पर आकलन और मापन और मूल्यांकन के अंतर को देखते हैं और समझते हैं, बड़ा मज़ा आएगा। तो देखिए सिंपल सी बात है, मापन क्या है दोस्तों, यह किसी वस्तु का अंक, अंकात्मक मतलब अंक प्रदान करता है, अतः इसे नंबर आवंटित किए जाते हैं। आकलन में क्या होता है दोस्तों, अंकों का अर्थ निकाला जाता है। ठीक है, और मूल्यांकन क्या होता है, अंक देना, अंकों का अर्थ, मूल्य, मूल्य निर्धारण करना तथा अंकों का अर्थ निकालना। यहाँ पे थोड़ा सा ऐसे कर देना चाहिए कि अंक निका, अंक देना, अंकों का अर्थ निकालना और मूल्य निर्धारण करना मूल्यांकन कहलाता है। ठीक है दोस्तों, चलिए बहुत सही। अंक आवंटन मापन, आकलन मतलब अंक आवंटन प्लस अंकों का अर्थ, मूल्यांकन मतलब अंक आवंटन, अंकों का अर्थ प्लस अंकों का मूल्य निर्धारित करना। बस अब यह परिणात्मक होता है, ठीक है, आपको परिणाम मिल जाएगा। यह भी परिणात्मक होता है, लेकिन यह परिणात्मक तथा परिमाणात्मक, आपको परिमाण भी मिलता है। ठीक है, तो यह परिणात्मक और परिमाणात्मक दोनों होता है। चलिए बहुत सही। मापन संख्यात्मक होता है, ठीक है, संख्यों में इसका अर्थ निकाला जाता है। आकलन का संख्यात्मक तो होता है, ये साथ ही साथ परिणात्मक भी होता है, और मूल्यांकन के द्वारा मूल्यों का निर्धारण किया जाता है। ठीक है, तो जब हम मूल्यों का निर्धारण करेंगे तो उसमें दोनों चीज़ें होंगी ही होंगी। यह स्थिर होता है, मापन क्या होता है, स्थिर होता है, आकलन लचीला होता है, और मूल्यांकन डिपेंड करता है, यह कभी स्थिर भी होता है और कभी लचीला भी होता है, मतलब दोनों होता है। चलिए मापन का क्षेत्र देखिए, मूल्यांकन जो है ना, तो मूल्यांकन में मापन भी आ जाते हैं और आकलन भी आ जाते हैं। ठीक है, इसलिए इन दोनों का कॉम्बिनेशन क्या हो जाएगा, मूल्यांकन हो जाएगा। ठीक है, तो अब आइए, मापन का क्षेत्र ज़्यादा विस्तृत नहीं होता, ठीक है, अर्थात यह सीमित होता है क्योंकि हमें बस अंक प्रदान करना होता है। आकलन का प्रायः विस्तृत होता है, इससे तो विस्तृत होगा, और मूल्यांकन इन दोनों से ज़्यादा विस्तृत होगा। ठीक है, ऑब्वियसली बात है। अब आइए, इसके द्वारा छात्रों की उत्तर पुस्तिका को जांच कर अंक प्रदान किए जाते हैं। आकलन के द्वारा छात्रों की कमजोरी और अच्छाइयों का ज्ञात होता है। मूल्यांकन के द्वारा दोषों को पता लगाकर दूर किया जाता है उसके मूल्य। ठीक है, चलिए बहुत से।
मापन उपलब्धि का स्तर है, आकलन प्राप्ति का स्तर है, मूल्यांकन उन्नति का स्तर है। वाह, ये क्या बेहतरीन यहाँ पे लिखा गया है, बहुत अच्छा। मापन उपलब्धि का स्तर है, आकलन प्राप्ति का स्तर है और मूल्यांकन उन्नति का स्तर है। वाह, बहुत सही। अब आइए, मापन औपचारिक होता है, आकलन औपचारिक तथा अनौपचारिक दोनों होता है और यह एक अनौपचारिक प्रक्रिया होती है। चलिए, यह पाठ्य वस्तु केंद्रित होता है, यह शिक्षक तथा छात्र केंद्रित होता है और यह उद्देश्य केंद्रित होता है। जिस उद्देश्य को हम प्राप्त कर रहे हैं वो कहाँ तक मिला हमें वो बताइए। इसमें कम समय लगता है, मापन में कम समय लगेगा, इसमें इससे ज़्यादा लगेगा और इसमें सबसे ज़्यादा लगेगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। चलिए, मापन के द्वारा परीक्षण किया जाता है, आ, आकलन के द्वारा व्यवहार की निगरानी की जाती है और मूल्यांकन लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। चलिए, इसको आलोचनात्मक कहा जाता है, इसे निंदनात्मक कहा जाता है और इसको आलोचनात्मक और निंदात्मक। आलोचनात्मक मतलब आप अंक प्रदान करके आप चीज़ों को बताएंगे, निंदनात्मक मतलब उसके कारण का पता लगाएंगे और ये दोनों होता है। ठीक है, चलिए, इसको निश्चित समय में किया जाता है, इसकी इसको भी निश्चित समय में किया जाता है और यह एक सतत रूप से चलने वाली प्रक्रिया है, तो कोई ज़रूरी नहीं कि निश्चित समय पे आप उसके व्यवहार को भी ऑब्जर्व करेंगे, हर एक चीज़ हमेशा आपके साथ मूल्यांकन चलता रहता है। ठीक है, चलिए, अब मूल्यांकन की बात चल रही है तो दोस्तों ये एक सतत प्रक्रिया है। आप मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो आप मेरी वीडियो को भी मूल्यांकन कर सकते हैं। वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक का बटन दबा सकते हैं और अपनी राय कमेंट में जरूर देंगे, लेकिन वीडियो को खत्म होने के बाद। लेकिन लाइक तो अभी कर दीजिए, क्योंकि आप सतत मूल्यांकन करते रहिए, वीडियो को लाइक करते रहिए। हाँ, एक ही बार करिएगा, दो बार मत करिएगा। चलिए, मापन का अस्तित्व के सा, सामने तब आता है जब हम विद्यार्थियों को अंक प्रदान करते हैं। इसके अंतर्गत सही उत्तर के लिए पूर्ण अंक और गलत उत्तर के लिए के लिए कोई शून्य शून्य भी दिया जाता है और इसमें गणित तथा व्यावसायिक जैसी कुछ ही परीक्षाएं सम्मिलित की जाती हैं। आकलन का मुख्य उद्देश्य शिक्षण प्रक्रिया उसकी सामग्री में सुधार लाना होता है। इस सुधार को विद्यार्थी द्वारा विकसित की गई क्षमता के आधार पर लाया जाता है। इसके मूल्यांकन के अंतर्गत विद्यार्थियों के संपूर्ण व्यक्तित्व की परीक्षा ली जाती है, अतः इसमें व्यक्तित्व के मानसिक, शारीरिक और संवेगात्मक आदि पक्षों का मूल्यांकन किया जाता है। अतः इसमें किसमें कई प्रकार की परीक्षाएं शामिल होती हैं। दोस्तों मैं सच बता रहा हूं, अगर आपने अभी तक ये वीडियो देखा है ना, तो जब आपका कलम उठेगा परीक्षा में मापन मूल्यांकन के बारे में लिखने में, तो वो कलम रुकेगा नहीं और एग्जामिनर भी देखेगा तो कहेगा कि वाह, बच्चे ने क्या उत्तर लिखा है। दोस्तों समझ में आ गई होगी ना, तो मज़ा आ जाएगा आपके एग्जाम में। अब हम मापन, आकलन, मूल्यांकन को यहीं पे समाप्त करते हैं और चलते हैं मूल्यांकन के प्रकार पे। वो है एक सतत और व्यापक मूल्यांकन। ठीक है दोस्तों, क्योंकि इस वीडियो में हमें क्या करना है, इन तीनों से संबंधित सारे प्रश्नों को ख़त्म करना है। ठीक है, क्योंकि एग्जाम्स नज़दीक है आपके। तो चलिए चलते हैं आपके माप मूल्यांकन के प्रकार सतत और व्यापक मूल्यांकन पे। आप दोस्तों लाइक कर दीजिए वीडियो को, आपके इस लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलेगा। तो चलें शुरू करें। चलिए, मापन, सतत और व्यापक मूल्यांकन। पहले शब्दों को समझ जाइए। सतत को कहते हैं कंटिन्यू और व्यापक को कहते हैं कॉम्प्रिहेंसिव। इसको शॉर्ट फॉर्म में सीसीई भी कहते हैं।
कंटिन्यूअस एंड कॉम्प्रिहेंसिव इवैल्यूएशन नाम से ही आपको ज्ञात होता है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन बच्चों के सामुचिक विकास का निरंतर और नियमित आकलन है, जिसमें विकास के सभी पहलुओं के विभिन्न विधियों उपकरणों द्वारा व्यापक आकलन किया जाता है। आ, सतत मतलब देखो, सतत का मत कहने का मतलब कि हमेशा निरंतर रूप से चलती रहती है, सतत रूप से चलती रहती है, कंटिन्यू चलती रहती है। और व्यापक का मतलब होता है संपूर्ण, संपूर्ण आपका व्यापक तौर पे, संपूर्ण तौर पे आप इसका इवैल्यूएशन करते हैं, ठीक है। तो इसी चीज़ को बस थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दीजिए। सतत शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है लगातार। इस प्रकार से सतत मूल्यांकन लगातार चलने वाली प्रक्रिया है। इसमें बच्चों का आकलन सतत एवं नियमित रूप से किया जाता है, जो पूरे वर्ष औपचारिक तो एवं अनौपचारिक रूप से चलता रहता है। सतत आकलन एवं कक्षा शिक्षण प्रक्रिया दोनों साथ साथ चलने वाली प्रक्रिया है। इसमें न सिर्फ विषय बल्कि आधार बल्कि सह पाठ्यक्रम गतिविधियों का भी नियमित रूप से आकलन किया जाता है, ठीक है। चलिए, व्यापक का मतलब, व्यापक से आशय है कि बच्चे के समस्त कौशल गुणों एक के विकास से है, जिसमें शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, नैतिक एवं संज्ञानात्मक विकास को सम्मिलित किया जाता है, जो एक अच्छा नागरिक बनाने के लिए आवश्यक होता है। इन गुणों को गुणों का विकास धीमी गति से होता है तथा वांछित परिवर्तन लाने के लिए पर्याप्त समय की आवश्यकता होता है, मतलब अस्थायी परिवर्तन लाने के लिए पर्याप्त समय की आवश्यकता है। व्यापक आकलन अवलोकन, चर्चा, साक्षात्कार आदि के माध्यम से किया जाता है, ठीक है दोस्तों। चलिए, सतत और व्यापक मूल्यांकन को की विशेषता और महत्व देख लेते हैं। तो वही विशेषता और महत्व होगी जो कि मूल्यांकन की होगी। इसमें छात्र को सीखने की प्रक्रिया आसान बनती है, छात्रों द्वारा सीखने के क्रम में आने वाली कठिनाइयों का पता लगता है। इसके द्वारा सीखने इसके द्वारा सीखने के दौरान छात्रों में होने वाली कठिनाई को कम किया जाता है। बिल्कुल वही बात है, कुछ नया नहीं है। उद्देश्य की बात करें तो विभिन्न विषयों के निश्चित समय उपरांत बच्चों की प्रगति जानते हैं। इसको छोड़ दीजिए, आप आप बस लिख लेंगे, मुझे पता है दोस्तों आप समझ गए, आप लिख लेंगे, बस औपचारिक तौर पे इसको देख लेते हैं। बच्चों के व्यवहार में हुए परिवर्तन को पता लगाना, प्रत्येक बच्चे को सीखने और सामुचिक विकास में मदद करना, सृजनशीलता को बढ़ाना, और सृजनशीलता मतलब होता है क्रिएटिविटी, राइट, क्रिएटिविटी को बढ़ाना। बच्चों की व्यक्तिगत और विशेष जागरूक जरूरतों का पता लगाना, बच्चों को सीखने में कठिनाई को दूर करने के अध्यापन युक्त योजना बनाना, बच्चों में रुचि जगाना, कक्षा में चल रही सीखने से को बेहतर बनाना और बच्चों में परीक्षा के प्रति भय व दबाव के दूर करके स्व आकलन के लिए प्रोत्साहित करना, ठीक है। तो ये हो गया बात दोस्तों सतत और व्यापक मूल्यांकन के बारे में। अब हम बात कर लेते हैं संरचनात्मक और योगात्मक आकलन के बारे में, या फिर संरचनात्मक, इसको कहते हैं सिमुलेटिव और फॉर्मुलेटिव असेसमेंट, ठीक है। आइए कर दोस्तों बात कर लेते हैं संरचनात्मक और योगात्मक मूल्यांकन की, ठीक है। कभी-कभी आपसे ये पूछता है संरचनात्मक आकलन पूछ देता है, ठीक है, मूल्यांकन की जगह आपको आकलन लिख के आ जाएगा, ठीक है, इवेल्युएशन की जगह आपको असेसमेंट लिखेगा, योगात्मक आकलन पूछ देता है, ठीक है। बात वही है, आपको समझना क्या है कि संरचनात्मक क्या होता है और योगात्मक क्या होता है, ठीक है। तो अगर मूल्यांकन पूछे या आकलन पूछे, आप अपने हिसाब से शब्दों को थोड़ा सा चेंज कर लीजिएगा। अब देखिए इसमें होता क्या है वास्तव में। तो संरचनात्मक मूल्यांकन फॉर्मुलेटिव इवैल्यूएशन की अगर हम बात करें तो इसमें होता क्या है, संरचनात्मक इसे रचनात्मक या निर्णयात्मक मूल्यांकन भी कहते हैं। अब देखिए, जब कोई भी शिक्षक योजना और अपनी प्रारंभिक या निर्माण अवस्था में हो और उसका मूल्यांकन कर उसमें सुधार किया जा सके, इस प्रकार के मूल्यांकन को संरचनात्मक मूल्यांकन कहते हैं। इस शब्दों को दूर करिए, एक मेरी बात सुन लीजिए। मान लीजिए आप बच्चे को पढ़ा रहे हैं, ठीक है, बच्चे को पढ़ा रहे हैं और आपको ये जानना है कि इसने कितना पढ़ा और अगर कमी होगी पढ़ने में तो आप सुधार करेंगे। तो जब इस प्रकार का आप मूल्यांकन करते हैं, इस प्रकार का जब आकलन करेंगे तो वो है संरचनात्मक मूल्यांकन। एग्जाम्पल के तौर पे आप क्लासरूम में टेस्ट लेते हैं और टेस्ट में आपको लगता है कि बच्चा मैथ में कमज़ोर है, तो आप उसको मैथ सिखाएंगे, बेहतर बनाएंगे, तो ये हो गया संरचनात्मक। अब मान लीजिए आपने पूरे साल पढ़ा दिया और आप फाइनल टेस्ट ले रहे हैं और फाइनल टेस्ट में आपने देखा कि मैथ में बच्चा कमज़ोर है, तो आप बैठ के एग्ज़ाम में उसको समझाएंगे नहीं, आप कह देंगे फेल। आप निर्णय ले लेंगे, आपका निर्णय होगा कि ये बच्चा फेल है, मैथ में ये कमज़ोर है, मैथ इसको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत है, दोबारा से इस क्लास में पढ़ो। तो यही कहते हैं कि जब कोई शैक्षिक योजना अपना प्रारंभिक या निर्माण अवस्था में, मतलब पढ़ाई शुरू हुई है या पढ़ाई चल रही है, तो जब इस अवस्था में उसका मूल्यांकन किया जाता है, क्यों किया जाता है? ताकि उसका सुधार किया जा सके। तो इस प्रकार के मूल्यांकन को संरचनात्मक मूल्यांकन कहते हैं। और योगात्मक किसे कहते हैं? योगात्मक मूल्यांकन जब कोई पूर्व निर्मित, पहले से निर्माण हो चुकी है, शैक्षिक कार्यक्रम या योजना के गुण व दोष जानकारी इसलिए एकत्रित करने से है जिससे उस कार्यक्रम या योजना को स्वीकार करने या भविष्य में जारी रखने के संबंध में निर्णय लिया जा सके। तो निर्णय लेना है कि इस बच्चे को आगे दूसरी क्लास में भेजना है, इसकी पढ़ाई आगे भेजनी है, और केवल पढ़ाई से नहीं किसी अन्य संबंधित में, तो उस कार्य को आगे भेजना है कि नहीं भेजना है, जब इसका निर्णय लेने के लिए करते हैं और वह कार्य ऑलरेडी पूरा हो चुका रहता है, ठीक है, वह शैक्षिक कार्यक्रम पूर्व निर्मित पहले से पूरा हो चुका है, हम उसके भविष्य में आगे भेजने या ना भेजने के निर्णय लेने के लिए करते हैं, तो वो क्या होता है दोस्तों? योगात्मक मूल्यांकन होता है। समझ में आ गया? बहुत अच्छा, आप बहुत समझदार हैं, समझ जाते हैं। चलिए, तो इसमें समझ में आ गया कि जब कोई शैक्षिक योजना या तो प्रारंभिक में हो या निर्माण अवस्था में, या तो शुरू हुई हो या चल रही हो, और उसका मूल्यांकन सुधार के लिए किया जाए, तो इस प्रकार का मूल्यांकन संरचनात्मक, ठीक है। किसी भी शैक्षिक योजना का मूल्यांकन जब उसकी प्रभावशीलता, गुणवत्ता और वंशनीयता, वंशनीयता समझ, थोड़ा सा शब्दों को समझिएगा, वंशनीयता, उपयोगिता को बढ़ाने के लिए किया जाता है तो वो संरचनात्मक। यहाँ पे उपयोगिता बढ़ाने की बात की जा रही है। इसका उद्देश्य शैक्षिक कार्यक्रम में तैयार की गई योजना की कमियों को इंगित करना और उसमें सुधार लाना होता है। संरचनात्मक मूल्यांकन पढ़ाते समय शिक्षण प्रक्रिया के मध्य में की जाती है, ठीक है, पढ़ाते समय के मध्य में की जाती है। योगात्मक मूल्यांकन क्या होता है? योगात्मक मूल्यांकन मूल्यांकन से अभिप्राय कि किसी पूर्व निर्मित शैक्षिक कार्यक्रम या योजना के गुण व दोष की जानकारी इसलिए एकत्रित करने से है जिससे उस कार्यक्रम या योजना को स्वीकार करने या भविष्य में जारी रखने के संबंध में निर्णय लिया जा सके। बहुत सही। योगात्मक मूल्यांकन सत्र के अंत में होता है। यह दीर्घकालीन निर्णय लेने के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इसका निष्कर्ष ही अंतिम परिणाम होता है। समझ में आ गया? बहुत अच्छा दोस्तों।
चलिए अब इसका अंतर देख लेते हैं, अंतर देखने के बाद वीडियो को ख़त्म करेंगे, ठीक है। मुझे भी आप छुट्टी दे दीजिएगा। अंतर में भी वही है, ये कार्यक्रम योजना सुधार के लिए होता है और ये क्या होता है दोस्तों, ये इसका निर्णय लेने के लिए किया जाता है, ठीक है। यह अल्पकालीन छोटे समय में होता है और ये दीर्घकालीन निर्णय लेने के लिए सहायक होता है, ठीक है। इसकी प्र, इसकी प्रकृति सुधारात्मक होती है, इसकी परिणात्मक होती है, ठीक है, बहुत सही। ये अधिगम के मध्य में होता है, ठीक है, और ये अधिगम के अंत में होता है, समाप्ति में होता है, ठीक है। इसके निष्कर्ष अंतिम परिणाम में शामिल नहीं किए थे। अब मान लीजिए कोई बच्चा आप क्लासरूम में आपने किसी दिन उससे कोई सवाल पूछा कि आप बताओ हमें नाइन का टेबल बताओ, और नाइन का टेबल नहीं बताया, तो जब आप फाइनल रिजल्ट बनाएंगे तो उसमें दस नंबर काट लेंगे। क्यों? क्योंकि उस दिन नाइन में टेबल, ऐसा होता है क्या? नहीं होता है ना। तो यह यह इसका निर्णय अंतिम में नहीं शामिल किया जाता है, ये तो दीर्घकाल, ये तो अल्पकालीन के लिए, उसी समय के लिए। जबकि इसका निष्कर्ष क्या होता है, अंतिम परिणाम होता है। मान लीजिए परीक्षा में दे दिया कि नाइन का टेबल लिखो और बच्चा लिखा ही नहीं, तो आप उसको थोड़े कहेंगे कि बाबू सुनो नाइन का टेबल लिख दो, नाइन वन या नाइन, नौ का नौ, नौ दूनी अठारह, ऐसा नहीं बोलेंगे ना। बस आप निष्कर्ष दे देंगे कि बच्चे ने नहीं लिखा, जीरो नंबर पा जाओ भैया, खत्म बात, ठीक है। चलिए इसका निष्कर्ष ही इसका अंतिम परिणाम होता है। तो बस समझ आ गया, मज़ा आया पढ़ने में, बहुत सही, अच्छा समझ आ गया। मापन के बारे में लिख लेंगे, आकलन के बारे में लिख लेंगे, मूल्यांकन के बारे में लिख लेंगे, ठीक है, सतत और व्यापक मूल्यांकन के बारे में लिख लेंगे, इनके तीनों के अंतर लिख लेंगे, संरचनात्मक और योगात्मक के बारे में लिख लेंगे, लिख लेंगे, लिख लेंगे। अगर आप लिख लेंगे तो थोड़ा सा ऐसे ये देखिए, ये जो सब्सक्राइब का बटन है, सब्सक्राइब के बटन पे थोड़ा ऐसे मार दीजिए, मार दीजिए, ज़रा इनकी बात मान लीजिए।
अच्छी बात बोली, आपको अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दीजिए हाथ, आप थोड़ा सा मार दीजिए।
चलिए दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, आपने यहाँ तक वीडियो को देखा, ठीक है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों तक शेयर करिए। और मोस्ट इंपॉर्टेंट बात क्या है कि कमेंट में आप मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगी, क्योंकि आपका कमेंट पढ़ के ना मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप चलो आपको चीज़ें समझ में आती हैं जी। जब समझ में आ जाती हैं तो मुझे लगता है कि मैंने अच्छा किया, इस तरह से मेरा भी क्या होता है, मूल्यांकन होता है। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो को देखने के लिए। अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।